बच्चों, अब अगले तकनीक की ओर आगे बढ़ते हैं हम। ये है अनुपात विश्लेषण टेक्निक, जिसे रेशियो एनालिसिस टेक्निक कहते हैं। इसको मुख्यतः हम महत्वपूर्ण अनुपातों की गणना करके वित्तीय विवरणों का मूल्यांकन या विश्लेषण करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसमें जो अनुपात की जो टेक्निक्स हैं, हम इस तरीके से यूज़ करते हैं कि पहली जो टेक्निक है वो तरलता अनुपात यानी लिक्विडिटी रेशियो जिसे हम कहते हैं, उसको इस्तेमाल में लिया जाता है। इसमें मुख्यतः यह होता है कि जो शेयर होल्डर्स हैं उनको जो देय राशि देने की योग्यता जानी जाती है फर्म्स की या कंपनियों की कि उनकी कितनी योग्यता है। तो इसके लिए जो इसके अंतर्गत जो सूत्र इस्तेमाल किए जाते हैं वो कुछ इस प्रकार है। चालू अनुपात बराबर चालू संपत्तियाँ बटे चालू दायित्व और तरल अनुपात बराबर नकद बटे रोकड़ धन देनदार बटे चालू दायित्व। इसके बाद जो दूसरी तकनीक है वो है शोधन क्षमता अनुपात जो इसमें यूज़ किया जाता है। इसमें क्या किया जाता है, ये लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी इसमें देखी जाती है, जबकि तरल अनुपात यानी लिक्विडिटी रेशियो में जो है शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी या कम समय के लिए जो शोधन क्षमता देखी जाती है। अब शोधन क्षमता में क्या देखा जाता है कि जो कंपनियाँ हैं उन्होंने जो ऋण लिया हुआ है उनको चुकाने की उनकी योग्यता को देखा जाता है और उसके अंतर्गत जो सूत्र उपयोग में लाए जाते हैं वो कुछ इस प्रकार है। ऋण क्षमता अनुपात बराबर दीर्घकालीन ऋण बटे शुद्ध निधि बराबर ऋण बटे समता अंशधारी कोष। इसके बाद तीसरे अनुपात की ओर चलते हैं जो कि है लाभप्रदता अनुपात यानी प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो। ये क्या है? इसमें क्या होता है, कंपनी के द्वारा जो लाभ प्राप्त किए गए हैं उनका अनुपातिक जो है वो विवरण या विचलन निकाला जाता है। तो उसके लिए जो सूत्र इसके अंतर्गत यूज़ किए जाते हैं वो कुछ इस प्रकार है। पहला सूत्र यूज़ किया जाता है वो है सकल लाभ अनुपात बराबर सकल लाभ बटे शुद्ध विक्रय गुणे सौ। दूसरा सूत्र जो उपयोग में लाया जाता है वो है शुद्ध लाभ अनुपात बराबर शुद्ध लाभ बटे शुद्ध विक्रय गुणे सौ। और तीसरा सूत्र जो उपयोग में लाया जाता है वो है विनियोजित पूंजी का प्रत्यय बराबर शुद्ध आय बटे विनियोग। इसके बाद आता है टर्नओवर रेशियो। इसमें क्या होता है, जो संसाधन है उसकी कुशलता उपयोग को निर्धारित करने के लिए इसको इस्तेमाल में किया जाता है। अब इसमें जो सूत्र उपयोग में लाए जाते हैं वो इस प्रकार हैं कि राहतिया आवर्त अनुपात बराबर विक्रय की लागत बटे औसत राहतिया, देनदार आवर्ती अनुपात बराबर शुद्ध उधार विक्रय बटे औसत देनदार। तो बच्चों, इस तरीके से हमने जो दूसरी आधुनिक तकनीक है, हमने उसको जाना। आधुनिक अर्थात मॉडर्न टेक्निक्स में हम आगे बढ़ते हैं और हम तीसरी टेक्निक को अगर देखें तो तीसरी टेक्निक है उत्तरदायित्व लेखांकन, यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग। अब इसमें क्या होगा, जैसे कि शब्द से ही स्पष्ट है कि इसमें जो है विभिन्न केंद्र बनाए जाते हैं और उन केंद्रों के जो केंद्राध्यक्ष होते हैं या अधिकारी होते हैं उनको अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी जाती है। अब जो केंद्राध्यक्ष होते हैं वो अपनी दी गई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के लिए क्या होते हैं, उत्तरदायी होते हैं। अब ये केंद्र कैसे हो सकते हैं, इनमें क्या होता है, जो आ, हम देखेंगे ऑर्गेनाइजेशन में जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं या विभिन्न विभाग होते हैं, वे क्या करते हैं, उन विभागों को अलग-अलग उत्तरदायित्व दे दिए जाते हैं या उत्तरदायित्व का केंद्र बना दिया जाता है। और उन विभागों के जो विभागाध्यक्ष होंगे या जो प्रबंधक होंगे उनको क्या दिया जाए, क्या दे दिया जाएगा, उत्तरदायित्व दे दिया जाएगा कि भाई आपको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है और आप इसके लिए क्या होंगे, जवाबदेह होंगे। तो बच्चों इसमें क्या होता है, किस किस तरह की जवाबदेही होती है, आइए हम इस पर एक नज़र डालते हैं। पहली जवाबदेही होती है लागत या व्यय केंद्र। इसमें क्या होता है, जैसे कॉस्ट और एक्सपेंस सेंटर, इसमें क्या होता है, इसमें आय को इंक्लूड नहीं किया सक, किया जाता। इसमें जो सेंटर पर्सन होता है या केंद्राध्यक्ष होता है वो क्या करता है, पूरी तरह जिम्मेदार होता है तब यदि निर्धारित जो व्यय है उससे अधिक व्यय होता है इसके लिए। अब हम इसमें ऑपरेशंस जहाँ किए जाते हैं, ऑपरेशन मतलब जहाँ पर वो एक्टिविटीज़ परफॉर्म होती हैं, जैसे कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट एक ऑपरेशनल डिपार्टमेंट है। ऑपरेशन डिपार्टमेंट, ऑपरेशन को हम कहते हैं हिंदी में प्राचालनात्मक, मतलब ये डिपार्टमेंट क्या करते हैं, वो एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं जहाँ पे एक्सपेंस होते हैं और इन डिपार्टमेंट के जो अधिकारी होते हैं या प्रबंधक होते हैं, ये उनकी जिम्मेदारी होती है कि निर्धारित व्यय से या निर्धारित जो कॉस्ट दिया गया है उससे ज़्यादा एक्सपेंडिचर या एक्सपेंसेस ना हो, मतलब खर्च ना किया जाए। इसके बाद हम दूसरा देखते हैं आगम केंद्र यानी रेवेन्यू सेंटर। ये क्या होता है, यहाँ पर आय के लिए जो है केंद्र अध्यक्ष या जो प्रबंधक है वो रिस्पॉन्सिबल होता है। यदि निर्धारित आय से जो कम आय अगर प्राप्त होगी या हम उसको प्राप्त करेंगे तो इस सिचुएशन में क्या होगा, जो केंद्र केंद्राध्यक्ष होगा, जो प्रभाध्यक्ष होगा या फिर जो प्रबंधक होगा वो पूरी तरह रिस्पॉन्सिबल होगा कि भाई जो पहले ही डिसाइडेड आय थी या इनकम होने वाली थी या जो रेवेन्यू जनरेट होने वाला था उससे कम रेवेन्यू कैसे जनरेट हुआ। तो इसमें जो विशेष सेल्स डिपार्टमेंट और इसके साथ साथ मार्केटिंग डिपार्टमेंट इंक्लूड होते हैं, क्योंकि वही एक आय का ज़रिया होते हैं या रेवेन्यू जनरेट करते हैं।
फिर आती है लाभ केंद्र यानी प्रॉफिट शेयरिंग। जैसे कि बच्चों हम जानते हैं कि लाभ बराबर होता है आय ऋण लागत। तो इसमें क्या होता है, जो केंद्राध्यक्ष होता है या जो प्रबंधक होता है वो आय और लागत के लिए भी रिस्पॉन्सिबल दोनों के लिए होता है। यदि निर्धारित आय से कम आय आई और निर्धारित लागत से ज़्यादा लागत लग गई तो इन दोनों ही दिशाओं में वो जो केंद्राध्यक्ष या प्रबंधक होगा वो पूरी तरीके से जिम्मेदार होगा। इसके बाद चौथा आता है विनियोग केंद्र, जिसे इन्वेस्टमेंट सेंटर कहते हैं। इसमें क्या होता है कि आ, हर डिपार्टमेंट को अपने अलग-अलग इन्वेस्टमेंट प्लान करने होते हैं या विनियोग को नियोजित करना पड़ता है। इसमें क्या होता है कि इन्वेस्टमेंट सेंटर हम एक न लेकर के, जैसे हमने आरओआई पढ़ा था उसी दिशा में काम होगा, लेकिन हर डिपार्टमेंट का अपना अलग आरओआई होगा। और इसका मुख्य उद्देश्य ये होगा कि अपने इस तरह के आरओआईज को प्लान करना कि हम जो एक्सपेंस कर रहे हैं या जो खर्च कर रहे हैं वो कम से कम हो या मितव्ययी हो और उससे ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हम अर्जित कर सकें। तो इन चार बेसिस पे जो है होता है उत्तरदायित्व का लेखांकन किया जाता है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट जो मॉडर्न टेक्निक है उसकी ओर, उसे कहते हैं प्रबंधकीय अंकेक्षण या मैनेजमेंट ऑडिट। अब इसमें क्या होता है बच्चों, ये पूरी तरह मैनेजमेंट किस तरीके से कार्य कर रहा है, उसने क्या नीतियाँ ली हैं, कौन-कौन से रूल्स एंड रेगुलेशंस लिए हैं, उसके ऊपर वो क्या करता है, उसका मूल्यांकन करता है, उसका विश्लेषण करता है, यानी उसका एनालिसिस करता है। इसमें क्या होता है कि जो ऑडिट पर्सन आते हैं वो क्या करते हैं, जो मैनेजमेंट के थ्योरीज बनी हुई, उन्होंने जो पॉलिसीज़ बनाई हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए हैं, उनको क्या करता है, उनका मूल्यांकन करता है कि उसी बेसिस पे कार्य चल रहा है कि नहीं, उन नियमों का फॉलो कर रहे हैं कि नहीं लोग, मतलब उनका पालन कर रहे हैं कि नहीं, इन सारी चीज़ों का को इसमें देखा जाता है। और इसमें दो शब्द हम इस इस्तेमाल करते हैं, विस्तृत और रचनात्मक। विस्तृत मतलब कॉम्प्रिहेंसिव और रचनात्मक यानी कंस्ट्रक्टिव। अब ये दो शब्द कहाँ यूज़ होंगे कि मैनेजमेंट के जो नीतियाँ, रूल्स, रेगुलेशन बने हैं, उनका विस्तृत रूप से एनालिसिस करना और उनका रचनात्मक किस तरीके से उपयोग में लाया जा रहा है, यानी उनके किस तरीके से कंस्ट्रक्टिव वे में यूज़ हो रहा है उसको देखना। तो बच्चों इस तरीके से हमने प्रबंधकीय जो अंकेक्षण है उसको समझा। इसमें हमने ये समझा कि जो मैनेजमेंट को ऑडिट होता है वो उनके रूल्स एंड रेगुलेशन और उनके किस तरीके से कार्य करने का तरीका है और उनका कार्य ठीक से चल रहा है कि नहीं, ये फर्म टू फर्म किया जाता है। अब उससे होने वाले लाभों को जानते हैं कि कौन-कौन से ऐसे एडवांटेजेस हैं जो इस तरह के टेक्निक को फॉलो करने से या टेक्निक के थ्रू जो कंट्रोल करने से प्राप्त होते हैं।
इस तरह की टेक्निक को फॉलो करने से जो इसमें पहला लाभ होता है कि संपूर्ण नीतियों व योजनाओं का पुनर्निरीक्षण होता है। दूसरा लाभ इस तरीके से होता है कि यह प्रबंध कार्य की प्रगति में वर्तमान और भावी कमी को दिखाने में सहायक करता करता है तथा सुधारात्मक कार्यवाही को लागू करने हेतु प्रेरित करता है। मतलब कि जो भी कमियाँ आ रही हैं उसको क्या करता है, वो सामने लाता है, ठीक है, ऑडिट पर्सन, और वो यह चाहता है कि इन कमियों को इन फ्यूचर क्या कर लिया जाए, ठीक कर लिया जाए, ताकि भविष्य में इससे कोई नुकसान ना हो सके। उसके बाद बात आती है तीसरे लाभ की। यह कहता है कि यह संगठन के लिए संभव अवसरों को दर्शाता है कि और कौन-कौन से अवसर मिल रहे हैं जिससे कि संगठन का विकास हो सकता है। साथ ही साथ यह निर्धारित करेगा कि क्या संगठन कुशलतापूर्वक कार्य कर रहा है या नहीं, मतलब जो नीतियाँ निर्देश उन्होंने प्लान किए हुए हैं वो पूरी तरीके से प्रोग्रेस में है कि नहीं, या उनका पालन हो रहा है कि नहीं, या ये सब चीज़ें इस चौथे पॉइंट में इंक्लूड होती हैं। पांचवा हम देखें, यह नई तकनीकों या विचारों की प्रस्तावना द्वारा उपक्रम की प्रगति का मूल्यांकन करेगा। और छठवां, यह वातावरणीय परिवर्तनों के अनुसार विद्यमान प्रबंध की नीतियों और रणनीतियों में परिवर्तनों को सुनिश्चित करता है। तो ये तो होने वाले लाभ थे जो मैनेजमेंट ऑडिट की वजह से होते हैं। आइए इनसे होने वाली कुछ हानियों या इनकी लिमिटेशंस को जानते हैं। इनकी लिमिटेशंस कुछ इस प्रकार हैं। पहला लिमिटेशन ये है कि इसमें जो कोई भी प्रमापित टेक्निक यूज़ नहीं होती है कि नहीं कि यही स्पेसिफिक टेक्निक का यूज़ करके मैनेजमेंट का ऑडिट होगा, ऐसा कुछ नहीं है। At the time of inspection जो टीम आएगी या ऑडिट टीम आएगी वो क्या करेगी, अपने हिसाब से उस समय मैनेजमेंट का क्या करेगी, ऑडिट करेगी। और क्या होता है, जैसे कि आपने देखा था कि वित्तीय अंकेषण उस वो भी कानूनी रूप से अनिवार्य नहीं थी, उसी तरीके से क्या होगा, ये भी मतलब प्रबंधकीय अंकेषण है वह कानूनी रूप से अनिवार्य नहीं है। और दूसरी चीज़ कि यहाँ जो ऑडिट पर्सन होते हैं ये आवश्यक नहीं कि वो योग्य हों, ये इसकी तीसरी सीमा हो जाती है। और चौथी सीमा है कि प्रबंध का कार्यक्षेत्र और घटक एक फर्म से दूसरे फर्म तक परिवर्तित होते रहते हैं। तो बच्चों ये थी हमने जो चौथे प्रबंध की अंकेषण जाना, इसकी सीमाएं। आइए हम अगले मॉडर्न टेक्निक की ओर बढ़ते हैं जो है नेटवर्क टेक्निक। बच्चों इसमें क्या होता है कि इसमें दो तरह की टेक्निक्स यूज़ में लाई जाती है, एक तो पर्ट होती है और एक सीपीएम होती है। अब पर्ट क्या होती है, पर्ट जो होती है इसे इंग्लिश में कहते हैं problem evaluation and review technique, ठीक है, और इसे हिंदी में कहा जाता है कार्यक्रम मूल्यांकन और पुनर्निरीक्षण तकनीक।
और जो सीपीएम होता है, इसे हिंदी में कहते हैं क्रिटिकल पाथ मेथड, इंग्लिश में कहते हैं क्रिटिकल पाथ मेथड और हिंदी में कहते हैं विवेचनात्मक पथ विधि। अब इन विधियों का यूज़ करके क्या किया जाता है, नियोजन, संगठन और नियंत्रण जैसी क्रियाओं को करते हुए क्या किया जाता है, उनके कार्य को कंट्रोल किया जा सकता है और उससे होने वाली हानियों को भी कंट्रोल किया जा सकता है और उनकी प्रगति को देखा जा सकता है कि किस प्रगति से कार्य चल रहा है। अगर हम पर्ट की बात करें यानी कार्यक्रम मूल्यांकन और पुनर्निरीक्षण तकनीक की, तो इसमें क्या होता है, इसमें जो सूचना होती है वो प्रबंध को प्रदान किया जाता है, प्रबंधक को, और इसकी आवश्यकता नियोजन व नियंत्रण में होती है। इसमें क्या होता है, साथ ही साथ विकासात्मक परियोजनाओं में लागत भी प्रदान कर किया जाता है। और अगर हम सीपीएम की बात करें यानी क्रिटिकल पाथ मेथड, तो ये क्या होता है, इसमें जो परियोजनाओं का विश्लेषण होता है वो विभिन्न कार्यवाहियों या क्रियाओं में किया जाता है और उनके संबंधों को निर्धारित किया जाता है और नेटवर्क रेखाचित्र द्वारा दिखाया जाता है। इसमें इस तरह का नेटवर्क रेखाचित्र दिखाया जाता है जो कि यह दर्शा रहा है कि कार्य में कितना समय लगेगा, कार्य को स्पष्ट रूप से प्रदर्शित किया जाता है कि कार्य किस कार्य के बाद कौन सा कार्य किया जाएगा और कार्य को का एक निश्चित पथ निर्धारित किया जाता है क्रिटिकल पाथ मेथड में। तो बच्चों इस तरीके से हमने पर्ट और सीपीएम को जाना जो कि नेटवर्क टेक्निक्स के अंदर कार्य करती है और किस तरीके से नियंत्रण में मदद करती है। अंतिम मॉडर्न टेक्निक या आधुनिक टेक्निक की ओर हम आगे बढ़ेंगे जिसे कहते हैं प्रबंध सूचना तंत्र यानी एमआईएस। इंग्लिश में इसे कहा जाता है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। अब ये कैसे काम करता है? बेसिकली बच्चों, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम एक सॉफ्टवेयर की तरह कार्य करता है, एक कम्युनिकेटर होता है, सूचना देता है या एक कह सकते हैं सूचना का यंत्र होता है। ये क्या होता है, अपने से रिलेटेड लोगों को या जिस विभाग से ये जुड़ा हुआ है उससे रिलेटेड जानकारियाँ उस प्रबंधक तक पहुंचाता है, जिससे कि क्या होता है, सही समय पर सही कार्य को पूरा किया जा सकता है और इससे होने वाली हानियों से बचा जा सकता है और भविष्य में ज़्यादा से लाभ और भविष्य में ज़्यादा से ज़्यादा लाभ को अर्जित किया जा सकता है। बच्चों, हमने प्रबंध सूचना तंत्र यानी एमआईएस को जाना है। अब इनसे होने वाले लाभों को जान लेते हैं कि कौन-कौन से एडवांटेजेस इससे प्राप्त होते हैं।
पहला एडवांटेज प्राप्त होता है कि ये विभिन्न स्तर पर काम करने वाले सभी प्रबंधकों को यथार्थ सूचना प्रदान करता है। दूसरा एडवांटेज है कि यह प्रबंध के सभी स्तरों पर नियोजन, नियंत्रण और निर्णयन में सहायता करता है। तीसरा है ये लागत संबंधी प्रभावी प्रबंध प्रदान करता है। और चौथा है ये सूचना की गुणवत्ता को बढ़ाता है, जिसके साथ एक प्रबंध कार्य करता है। पांचवा है यह प्रबंधकों पर सूचनाओं के अधिक भार को कम करते हैं, अर्थात उन्हें केवल संबंधित सूचना प्रदान की जाती है। कुल मिलाकर के हम यह कह सकते हैं, किसी भी कार्य को करने के लिए जब एमआईएस का यूज़ कर किया जाता है, यानी मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम का यूज़ करता है जो भी विभाग, वो उसको यूज़ करने से कौन-कौन से कार्य कर सकता है, नियोजन, नियंत्रण और निर्णय जैसे कार्य कर सकता है। और वह इस कार्य में क्या करता है, एक सूचना के प्रवाह के रूप में कार्य करता है, जिससे कि सही समय पर सही कार्य पूरा किया जाता है। बच्चों, हमने नियंत्रण टॉपिक पर या जो चैप्टर था नियंत्रण, उसमें हमने ये डिफरेंट टेक्निक्स को जाना। आशा करती हूँ ये सारी टेक्निक्स आपको अच्छी तरीके से समझ में आई होंगी और ये चैप्टर भी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा।